हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DV versus JS full stats plus info dream11 की टीम करने वाले हैं डम्बुला वाइकिंग्स और जाफना स्टॉलियंस के बीच में जो मैच खेला जाएगा, match number five from the Lanka Premier League. पहले जो दो मैचेस हुए काफ़ी ज़्यादा अच्छे बल्लेबाजों के लिए रहे, लास्ट टू मैचेस में भी यही हुआ, हालांकि बारिश का इंपैक्ट उनमें पड़ा, दोनों मैचेस में कुछ बारिश हुई थी। अगर आप दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े अभी तक तो आप काफ़ी पीछे रह जाएंगे। आपने सबसे पहले ये काम करना है, नहीं जुड़े तो टेलीग्राम में आपने जुड़ना है, इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हमारे चैनल में ज़रूर जुड़ें फोरकास्ट फैमिली में। दोस्तों वेन्यू की बात करें तो महिंद्रा राजापाक्सा इंटरनेशनल स्टेडियम हम्बनटोटा में सारे मैचेस होने वाले हैं इस लीग के, और अभी तक यही देखने को मिला है, बल्लेबाज एंजॉय कर रहे हैं, इससे ज़्यादा कुछ कहने को नहीं है। स्पिनर्स की भी पिटाई हो रही है, फास्ट बॉलर्स के भी, लेकिन स्पिनर्स की कुछ ज़्यादा ही हो रही है। फिर भी अपनी टीम में अगर आप एक दो क्वालिटी प्लेयर स्पिनर्स रखना चाहें तो रखें, क्योंकि कुछ प्लेयर्स ऐसे होते हैं जो अच्छे होते हैं और विकेट्स निकाल लेते हैं। आप चारों मैचेस का डेटा देख सकते हैं, चारों मैचेस में आप देख सकते हैं अच्छे रन्स बने हैं। ये केवल पाँच ओवर का मैच था और ये मैच भी पूरा नहीं हुआ पाया था, तो ऑलमोस्ट आप कह सकते हो जो तीन मैचेस में पहली इनिंग्स पूरी हुई है सबने एटलीस्ट 170 तो मारा ही है। अगर आप देखेंगे टोटल अभी तक तीस विकेटें गई हैं मेरे दोस्त, जिस तीस में से आपको इक्कीस विकेटें फास्ट बॉलर्स को मिल रही हैं, सात विकेटें स्पिन बॉलर्स को और केवल दो विकेटें रन आउट गई हैं। डम्बुला वाइकिंग से ये न्यूज़ है दोस्तों कि जो इनके लास्ट मैच में ओपनर थे ओशादा फर्नांडो, जिन्होंने ग्यारह not out किए थे, इंजरी की वजह से रिटायर आउट हो गए थे। और आपको बता दूं इस मैच में भी उनके खेलने के बहुत कम चांसेस हैं, तो आप ध्यान रखिए, अगर नहीं खेलते हैं हो सकता है कोई नया ओपनर भी आपको आता दिख जाए, तो उसका अपडेट आपको टेलीग्राम में मिलेगा, या फिर हो सकता है एंजेलो परेरा जो एक एक्सपीरियंस मिडिल ऑर्डर बैट्समैन है वो आपको ही ओपनिंग करते दिख जाए, या टीम में डायरेक्टली आपको स्वैप होता दिख जाए, मिडल ऑर्डर में आ जाए, क्योंकि उपुल थरंगा ऑलरेडी मौजूद है और मेरे हिसाब से यही होगा कि उपुल थरंगा को ओपनिंग करवाई जाएगी निरोशन डिकवेला के साथ। टीम में समित पटेल और दसुन शनाका है। लास्ट मैच में हमने वाइस कैप्टन दिया था दसुन शनाका को, जब दबूला वाइकिंग्स का पहला मैच था जो इन्होंने जीता, और काफ़ी हद तक यही रीज़न थे, इन्हीं को वाइस कैप्टन करना बहुत अच्छा रहा था। समित पटेल ने भी अट्ठावन किए थे। एंजेलो परेरा अगर खेलते हैं तो डिफरेंशियल पिक का काम करेंगे, बाकी लहीरू मधुशंका है, अच्छे ऑलराउंडर हैं, रमेश मेंडिस भी ट्राइबल है, लेकिन मैं लहीरू मधुशंका को ज़्यादा अच्छा मानता हूँ। बॉलिंग में अनवर अली हैं, इनके ओवरसीज प्लेयर जो कि विकेट्स भी ले सकते हैं। Malinda Pushpakumara experience spin bowler काफ़ी अच्छे हैं। लहीरू कुमारा और हमारे इंडिया से हैं सुदीप त्यागी, लेकिन इनको लास्ट मैच में बॉलिंग का मौका नहीं मिला था। दरअसल इनकी बॉलिंग ही पूरी नहीं हुई थी, तभी बारिश आ गई थी और मैच को जितना हुआ था उसी में रिजल्ट अनाउंस कर दिया गया था। लहीरू कुमारा इनके अच्छे बॉलर हैं, लेकिन उस मैच में पिटाई हो गई, तो ध्यान रखना कम लोग लेंगे आज। अनवर अली अच्छे हैं, दो ओवर तेरह पे एक, रमेश मेंडिस एक ओवर छः पे जीरो, लहीरू मधुशंका ने अच्छी बॉलिंग करी, एक ओवर चार पे एक, मलिंदा ने भी, मलिंदा पुष्पकुमारा ने भी एक विकेट लिया और समित पटेल ने ऑलमोस्ट आप कह सकते हो तीन ओवर डाले, बट विकेट नहीं मिला उनको। जाफना स्टैलियन से आपको दिखेंगे विकेट कीपिंग करते हुए टॉम मूर्स और नंबर तीन पे आते हुए। मैंने सबसे पहले इनका नाम लिया है क्योंकि मुझे एक अच्छी डिफरेंशियल पिक दिख रही है। नॉटिंघमशायर के लिए खेलते थे, बहुत अच्छा खेले हैं वहाँ पे भी। यहाँ पे अगर टॉप ऑर्डर में फिर से कंटिन्यू करते हैं, very good differential pick, watch out for this guy. आपको सबसे पहले मैंने इन्हीं का नाम बताया जाफना स्टैलियंस में आके।
अविष्का फर्नांडो जो सबके कैप्टन रह रहे हैं, पहले मैच के बाद 92 not out किया इन्होंने। मिनोद भनुका है 18 किए। वैसे तो आपको बता दूं मिनोद भनुका का डोमेस्टिक में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, लेकिन इंटरनेशनली अभी तक कुछ खास नहीं कर पाए। शोएब मलिक सत्ताईस not out, veteran player हैं, आप जानते ही हैं कितने एक्सपीरियंस प्लेयर हैं। पाकिस्तान के बाद भी ये काफ़ी खेल चुके हैं। टोटल टी ट्वेंटीज़ अगर पूछोगे मुझसे तो उन्होंने highest number of T twenties में डोमेस्टिक मिला के चौथे नंबर पे हैं, तो सोच सकते हो कितना एक्सपीरियंस होगा। धनंजय डी सिल्वा जो कि स्पिन कर सकते हैं, रन्स कर सकते हैं, परेरा फास्ट और रन्स कर सकते हैं, वनिंदु हसरंगा स्पिन और फास्ट। तो फिर इनके ऑलराउंडर्स आ जाते हैं। चतुरंगा डी सिल्वा भी कर लेते हैं थोड़ी बहुत बल्लेबाजी, लेकिन जो ज़्यादा आपको ध्यान देना है इन्हीं तीनों ऑलराउंडर्स पे देना है। गेंदबाजों में काइले एबॉट काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं जो कि साउथ अफ्रीका से बॉलिंग कर चुके हैं, आपने देखा कोलपाक डील पे भी गए थे हैम्पशायर में। उसके बाद डुएन ओलिवर हैं, ये भी साउथ अफ्रीका के हैं, एक ये भी डील लेके चले गए थे, कहाँ पर ये भी चले गए थे कोलपाक डील पे। बाकी बिनूरा फर्नांडो है श्रीलंका के लोकल प्लेयर। मेरे हिसाब से काइले एबॉट और यहाँ पे डुएन ओलिवर आपके लिए ज़्यादा सेफ रहेंगे, ज़्यादा अच्छे रहेंगे। बिनीरू फर्नांडो ने तीन ओवर डाले, सत्ताईस रन जीरो विकेट। काइल एबॉट की बिल्कुल पिटाई हुई, फिर भी कह रहा हूँ अच्छी पिक है, डिफरेंशियल पिक है, ध्यान रखना। डुएन ओलिवर डुएन ओलिवर ने चार विकेट ली, थिसरा परेरा ने एक विकेट ली, वनिदु हसरंगा ने हमने लिया था इनको अपनी टीम में, अच्छा काम किया, दो विकेटें ली थी, चार ओवर बारह पे दो, और शोएब मलिक ने एक ओवर ग्यारह पे जीरो। उस दिन इनका सिलेक्शन नहीं था वनिदु का, लेकिन आज काफ़ी सिलेक्शन रहेगा। अच्छा, टेलीग्राम का आपको ये रिमाइंडर दे दो, अगर नहीं जुड़े हैं इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है। दोस्तों टीम सिलेक्शन के जब आप टाइम पे आएंगे तब आपको तीन विकेट कीपर दिखेंगे, तीनों ही अच्छे हैं। निरोशन डिकवेला ओपनिंग करें, मिनोद भनुका ओपनिंग करें, टॉम मूर्स आ रहे हैं नंबर तीन पे यानी वन डाउन पे। तो टॉप ऑर्डर के ही तीनों प्लेयर हैं, आप तीनों को ट्राई कर सकते हैं अपनी ग्रैंड लीग टीम में। मिनोद भनुका को अपनी ग्रैंड लीग टीम में जरूर ट्राई करना, केवल पाँच परसेंट सिलेक्शन है मेरे दोस्त। मैं यहाँ पे स्मॉल लीग में प्रेफर करूँगा निरोशन डिकवेला को। मेरा बहुत मन है टॉम मूर्स को लेने का, लेकिन कई बार हमें थोड़ा सा दिमाग से ज़्यादा सोचना पड़ता है, तो मे बी मैं इनको लूँगा, वो आपको फाइनल टेलीग्राम में आकर देखना है, बट फॉर द टाइमिंग ये मेरी टीम में नहीं है। बल्लेबाजी सेक्शन में आऊँगा तो उपुल थरंगा एक एक्सपीरियंस प्लेयर, श्रीलंका से बहुत मैचेस खेले हैं, वेल्थ ऑफ एक्सपीरियंस, इनको मैं ज़रूर अपनी टीम में लेकर चल रहा हूँ। आविष्का फर्नांडो, जितना थरंगा को एक्सपीरियंस है उतना आप कह सकते हो फर्नांडो यंग प्लेयर है, लेकिन आपको बता दूँ फर्नांडो की पहली इनिंग्स और श्रीलंका के लिए जो रिसेंट इनिंग्स खेली हैं बेहतरीन रही हैं, इसलिए इनको लेकर चल रहा हूँ। Again the most experience player, जैसे कि बताया फोर्थ हाईएस्ट टी ट्वेंटी खेले हैं शोएब मलिक, उनको भी टीम में लिया है। एंजेलो परेरा को पहले मैच में मौका नहीं मिला, जॉनसन चार्ल्स को नहीं मिला, पॉल स्टर्लिंग को नहीं मिला। मैं हैरान नहीं हूँ, तीनों में से कोई ना कोई खेल सकता है आज, और पॉल स्टर्लिंग अगर खेलते हैं तो watch out for this guy, आपको पता है कितने अच्छे हैं। सेम चीज़ मैं कह सकता हूँ जॉनसन चार्ल्स के लिए, क्योंकि यहाँ पे डीवी की टीम से ओशादा फर्नांडो इंजर्ड हैं, तो देर आर चांसेस कि ये ओवरसीज प्लेयर में स्वैप कर लें। इनके पास ऑलरेडी पॉल स्टर्लिंग है, मैं हैरान नहीं होऊंगा अगर ये ओपनिंग पे आ जाते हैं और इंडिया के जो सुदीप त्यागी हैं शायद वो बाहर रह सकते हैं, ओवर तो उनको वैसे भी नहीं दिया गया था। अगर हम ऑलराउंडर्स पे आए दोस्तों तो Thisara Perera is very good bowler who can also smack runs, ये आप अच्छे से जानते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा बल्लेबाजी नीचे कर रहे हैं, बट इनका एक्सपीरियंस देखते हुए, खुद कैप्टन है ये देखते हुए इनको छोड़ना गलत बात हो जाएगी, इसीलिए मैंने लिए 68% सिलेक्शन है, बट आप ज़रूर पिक करें। अगर आप देखेंगे दसुन शनाका को और समित पटेल को ज़्यादा लोगों ने प्रेफर किया और बिल्कुल करना भी है। लास्ट मैच में भी हमने दोनों को लेकर चला था। मेरे मैक्सिमम ओपोनेंट शनाका को लेके आए थे, लेकिन किसी ने वीसी नहीं किया था और कई लोग तो समित पटेल को छोड़ के आए थे। बहुत अच्छे से वो मैच जीता, उम्मीद करूंगा कि इस मैच में भी कुछ ऐसा करें, लेकिन आज की डेट में इनको सब ले रहे हैं। वनीदू हसरंगा को भी मैं टीम में पिक करना चाह रहा हूँ, अच्छे स्पिन बॉलर हैं, पहले मैच में पिक किया, सत्रह अठारह परसेंट सिलेक्शन था, विकेट्स लेकर गए। यहाँ पे धनंजय डी सिल्वा हैं जो कि एक मतलब मैं कहूँगा डिफरेंशियल पिक का काम करेंगे। पहले मैच में हाई सिलेक्शन था, लास्ट परफॉर्मेंस देख के लोगों ने नहीं लिया, इंटरनेशनली खेल चुके हैं, अच्छे प्लेयर हैं। यहाँ पे लहीरू मधुशंका है, इन्होंने भी एक विकेट लिया और ये अच्छे खासे हिटर भी हैं जो कि रन्स करते दिख सकते हैं, आपको फिनिशिंग करने आएंगे। तो यहाँ पे आप इनको भी डिफरेंशियल पिक मान सकते हो। इनको तो मैं बिल्कुल ट्राई करूंगा। एक तो इनका क्रेडिट भी आराम से एडजस्ट हो रहा है, प्लस इनका केवल तीन परसेंट सिलेक्शन है, ये और एक्साइटिंग बना देता है इस प्लेयर को। बहुत ही आप पास ऑप्शन है। In fact C D Silva are Mendis दोनों ऐसे प्लेयर हैं जो रन्स भी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी, लेकिन बिल्कुल ही ना आप कह सकते हो नीचे आ रहे हैं। इसका ये रीज़न है कि मैं नहीं ले रहा हूँ, बाकी आप ट्राई करना चाहे कर सकते हैं। मेरे लिए जो फेवरेट पिक रहेगी वो रहेगी लहीरू मधुशंका और धनंजय डिसिल्वा ग्रैंड लीग की। अगर हम बॉलिंग सेक्शन पे आते हैं मेरे दोस्त, तो आपने ध्यान रखना है यहाँ पे डुएन ओलिवर का, जिसे आपको बताया एक्सपीरियंस बहुत है, साउथ अफ्रीका के लिए बहुत अच्छी क्रिकेट खेली है। सरप्राइज हो गया था साउथ अफ्रीका का क्रिकेट बोर्ड जब ये कोलपाक डील पे चले गए थे। बहुत इश्यूज हैं आप उनके क्रिकेट में जानते ही होंगे। कोलपाक डील वो डील होता है कि जो यूरोपियन में प्लेयर्स खेल सकते हैं यूरोपियन लीग्स में विदाउट उनका ओवरसीज़ प्लेयर बने बिना। मतलब मान लो कि ये प्लेयर जब हैम्पशायर में खेला था काइल एबॉट, ये भी गया था और डुएन ओलिवर भी गया था, दोनों साउथ अफ्रीका के हैं। तो काइल एबॉट हैम्पशायर के लिए खेला, लेकिन वो ओवरसीज़ प्लेयर काउंट नहीं होता था, यानी उनका लोकल प्लेयर ही गिना जाता था। इसको कोलपाक डील बोलते थे। मैं अपनी टीम में डुएन ओलिवर को लेकर चल रहा हूँ। पहले मैच में चार विकेटें, बेहद अच्छी परफॉर्मेंस। दोस्तों यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने अनवर अली को लिया और लेना बनता भी है क्योंकि बंदा बल्लेबाजी भी कर लेता है, गेंदबाजी भी, इसलिए आप इनको ले सकते हैं। अब यही रीज़न है कि मेरे पास काइल अबॉट नहीं है, मैं इनको ले नहीं पा रहा, वरना ये मेरे लिए बहुत अच्छे प्लेयर बन सकते हैं। काइल अबॉट का ध्यान रखना मेरे दोस्त, काफ़ी अच्छा सरप्राइज पैकेज बन सकता है इस मैच में। पहले मैच की पिटाई एक में मत जाओ, प्लेयर अच्छा है, इसको ग्रैंड लीग में ट्राई करना। और स्मॉल लीग में भी अगर क्रेडिट है ना, मेरे पास अगर होता आधा क्रेडिट तो मैं पुष्प कुमारा और कुमारा की आगे काइल एबॉट को लेता, लेकिन अब आपके अगर डिफरेंशियल जाना है तो लहीरू कुमारा है, वरना मलिंदा पुष्प कुमारा। पिच को देखते हुए मैं लहीरू कुमारा को लेना चाहता हूँ, but what gives Malinda Pushpa Kumara advantage is one thing, इनका टी ट्वेंटी जो डोमेस्टिक करियर रहा है बहुत अच्छा रहा है। आई थिंक ये वाला जो टूर्नामेंट हुआ था रिसेंटली श्रीलंका का डोमेस्टिक, उसमें हाईएस्ट विकेट टेकर थे, top wicket taker out of all teams. तो ये ध्यान रखना, पुष्प कुमारा को इसलिए लोग ले रहे हैं, मैंने रिस्क लिया, मैंने आपको सारा समझा दिया आप क्यों अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। इसके अलावा बिनीरू फर्नांडो है, यहाँ पे खेल रहे हैं लेकिन कुछ खास परफॉर्मेंस दिया नहीं। तो यहाँ पे ये सुरंगा लकमल को नहीं खिलाया गया था, जो कि वेल्थ ऑफ एक्सपीरियंस अगेन रखते हैं, बहुत क्रिकेट खेले हैं हर फॉर्मेट में श्रीलंका के लिए। If he plays ये भी आप ले सकते हो, काफ़ी अच्छे हैं इनफैक्ट। यहाँ पे सुदीप त्यागी चेन्नई सुपर किंग्स से एक टाइम पे खेले थे, हमारे इंडिया के ही प्लेयर हैं, रिसेंटली रिटायर्ड हो गए हैं, बट उतनी एज नहीं हुई, आई थिंक थर्टी थ्री एज है अगर मैं सही हूँ तो।
बिल्कुल थर्टी थ्री इनकी एज है। कसुन रजीता श्रीलंका के टेस्ट प्लेयर नहीं खेल रहे, उस्मान खान को नहीं खिलाया गया था, आफ्ताब आलम को नहीं खिलाया गया था, तो वॉच आउट कुछ चेंजेस हो सकते हैं। पॉल स्टर्लिंग अगर खेलते हैं तो ध्यान रखना पड़ेगा उनका, उनको लेना पड़ सकता है, तो उस केस में बड़ी मुश्किल हो जाएगी टीम बनानी, क्योंकि किसको ऑलराउंडर को छोड़े वहाँ सारी कहानी फंस जाएगी, क्योंकि कोई छोड़ने वाला है नहीं। अगर हम कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें मेरे दोस्तों, तो यहाँ पे ऑप्शंस हैं आपके पास काफ़ी ज़्यादा, लेकिन सभी लोगों ने मैक्सिमम ने किया अविष्का फर्नांडो को। आप सेफ जाना चाहते हैं आप वो कर सकते हो, मैंने कुछ अलग किया है। मेरे जो कैप्टन है वो रहेंगे थिसरा परेरा, तो ये थोड़ा मतलब अलग मूव है बट मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। वाइस कैप्टनसी में मैं अविष्का फर्नांडो और दसुन शनाका में थोड़ा कंफ्यूज था। दसुन शनाका मुझे गेंदबाजी दे सकते हैं जो शायद अविष्का फर्नांडो नहीं देंगे। मतलब डी शनाका ने लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किया इतना खास, तो ज़रूरी नहीं है कि इस मैच में भी नहीं करेंगे। ये फैक्टर को देखते हुए मैं दसुन शनाका को लेना चाह रहा हूँ। ओपनिंग पे आने वाले अविष्का फर्नांडो या दसुन शनाका, कॉल आपका रहेगा। फॉर द टाइमिंग मेरे कैप्टन है थिसारा परेरा, मेरे वाइस कैप्टन है दसुन शनाका। आप चाहें अविष्का फर्नांडो को कर सकते हैं, जिसे मैक्सिमम लोगों ने किया है, वही सेफ रहेंगे मेरे दोस्त आपके लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो से आपने कुछ ज़रूर सीखा, आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करेंगे। टेलीग्राम चैनल में ज़रूर जुड़ें, अभी अच्छी फॉर्म चल रही है, ग्रैंड लीग्स जीत रहे हैं। उम्मीद करूँगा आप भी उनमें से एक बने कि हम कुछ अच्छा करें।